हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया। कहते हैं ना, अगर कोई शो सुपर नेचुरल का ला सकता है तो वो सिर्फ gul khan है, जो रात को आपको सोने नहीं देगी। दहशत के मारे अगर आप वॉशरूम में, किचन में पानी पीने जाएंगे तो यकीनन अपनी परछाई को भी ये समझेंगे कि शायद चुड़ैल आ गई है। जब gul khan ने नज़र शो लाई थी तो यकीन मानिए रात को 10 बजे लोग अपनी खिड़कियां बंद कर लेते थे। कहते थे यार चुड़ैल जो है 11 बजे ताज़ा हो जाती है और उसे खून पीने को चाहिए। और जिसका भी खून प्योर होगा, जो लोग पूजा पाठ करते हैं या जो भी है, उन्हें उसका खून बहुत प्यारा लगता है। तो ऐसे में घर की लेडीज़ जो होती थी वो तो घर की पूजा करती थी और वो घर में बैठ के टीवी भी देखती थी। तो ऐसे में जब वो देखती थी ना तो वो अपने घर की विंडो सब बंद कर देती थी। इस वजह से हस्बैंड वाइफ में बहुत लड़ाई भी हुई है। ये जोक नहीं है, ये हकीकत है। जब नज़र आया था तो घर घर में लड़ाइयाँ बजी थी हस्बैंड वाइफ में या परिवारों में। अरे घुटन कर दी है घर में, बदबू हो रही है घर में। वो कहती थी सब सह लो लेकिन वरना चुड़ैल आ जाएगी और मुझे लेके चली जाएगी। तो पति उसका मन में बोलता था यार जल्दी आ जा बस, मैं तो कहीं से भी दरवाज़ा खोल दूंगा पर इसको ले जा। तो यार ये जो gul khan की जो स्टोरियाँ होती है ना, ये मैं जितनी तारीफ़ करूँ बहुत कम है। ये मैं नहीं, ये गूगल का हर पेज तारीफ़ करता है। या आप जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, यकीनत है आपके घर में भी कुछ ऐसा कांड जरूर हुआ होगा जब आपने नज़र देखा होगा। अगर gul Khan super natural show लाती है तो यकीन मानिए उसकी टीआरपी आसमान को छूती है। फिर चाहे आप नज़र देख लीजिए, yeh jaadu hai jinn ka देख लीजिए, और ऐसा gul khan का कोई शो नहीं होता जिसमें जादू टोना नहीं लाती। पता नहीं एक फीलिंग है उसे कि मुझे जादू टोने से बहुत प्यार है और मुझे वो दिखाना ही दिखाना है। और आज की डेट में तो यार जादू टोना इतना ज़्यादा पॉपुलर हो गया है कि कोरोना के बाद जो है इस चीज़ पे लोगों ने कुछ ज़्यादा ही फोकस करना शुरू कर दिया है। तो ऐसे में अगर gul Khan super natural show देने वाली है तो यकीन मानिए कलर की किस्मत पूरी बदलने वाली है। हाँ, इस बार वो कलर पे लाने वाली हैं। ऐसे में जो है कहने में कहते हैं कि अगर आप कास्ट इतनी पॉपुलर नहीं ले रहे हैं, लेकिन अगर आपका प्रोडक्शन बेस्ट है और आपको फाइनेंस की कमी नहीं है, यकीनत मानिए वो gul khan ही है जो अपनी टीआरपी को चार चांद लगाकर ऊपर तक पहुंचा सकती है। इसका प्रूफ उन्होंने imlie थर्ड में दिखा दिया है कि उन्होंने जैसे ही imlie थर्ड की कमान संभाली, imlie ने तुरंत टॉप 5 में एंट्री कर लिया। कहते हैं ना कि ऐसे नहीं बने प्रोड्यूसर, हर कोई क्यों ना बन जाए प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर तो ऐसे में मैं बात करने वाली हूँ कलर पे अब जो है सुपर नेचुरल एकता का भी शो नज़र आने वाला है और gul khan का भी नाम सुनने में आ रहा है, क्योंकि जो है gul khan ने काफ़ी लंबे टाइम से सुपर नेचुरल शो दिया नहीं है। ऐसे में जो है कबीर पंकज सिंह का नाम सुनने में आया है कि शो में काफ़ी बड़ा किरदार करेंगे। ऐसे में ये गुम है किसी के प्यार में एक सपोर्टिंग रोल कर चुके हैं सावी के कॉलेज के स्टूडेंट में, जहाँ पे सावी के लिए इन्होंने काफ़ी प्रॉब्लम खड़ी करी है। ऐसे में एक्टर ठीक है, लेकिन मैं ये नहीं कहूँगी कि मेन लीड में जो है ये नज़र आएंगे। हो सकता है कि इनका किरदार काफ़ी बड़ा होने वाला है। उसी के बीच में जो है जैसे ही फैंस को पता चला gul khan नया शो लाने वाली है, तो gul khan के जो है सोशल मीडिया पे फैंस ने एक लाइन लगा दी, आयशा सिंह को लो, प्रणाली राठौर को लो, हर्षद चोपड़ा को लो, या फिर किसी को ना लो तो सुम्बुल को ले लो या फहमान खान को ले लो। तो ऐसे में जो है मुझे लगता है अगर एक gul khan किसी को ले सकती है, ऐसा नहीं कि gul khan एक बार अपने शो में ले लेती है तो दोबारा नहीं लेती है, ऐसा नहीं है। वो कई बार देखा गया है कि अगर एक शो में उन्होंने अपना पॉपुलर चेहरा बनाया है तो उस चेहरे को वो दूसरे शो में भी यूज़ करती हुई नजर आई हैं, कई बार ऐसा देखा गया है। तो ऐसे में मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि वो फहमान खान को अप्रोच कर सकती है, क्योंकि imlie के जाने के बाद फहमान खान से रिश्ते उनके बहुत अच्छे हैं। या ये कहें कि फहमान खान को उन्होंने बोला भी था कि आप मेरे imlie में 20 साल के बाद भी नज़र आओगे पिता का रोल करते हुए, तो ऐसे में फहमान रेडी नहीं हुए थे, लेकिन कह सकते हैं कि फहमान खान के साथ उनके रिश्ते काफ़ी अच्छे हैं। वैसे ये बताएं कि फैम gul khan के साथ जिन्होंने भी काम किया है उनके सभी के रिश्ते बहुत अच्छे हैं, कोई ऐसा नहीं कि बिगड़े हुए हैं, सभी से अच्छे हैं। लेकिन फ़िलहाल जो लेटेस्ट की बात मैं करूँ तो ऐसे में श्रुति शर्मा को भी ले सकती है वो, कई बार श्रुति शर्मा से जो है उनके सेट पर बातें होती हैं। तो ऐसे में जो है अगर gul khan कलर पे नया शो ला रही हैं तो मेरी राय है आयशा सिंह जैसी एक्टर्स को लेना चाहिए। बाकी वो किस एक्टर को ले रही हैं, फैंस की डिमांड अगर वो पूरी कर सकती हैं तो मुझे लगता है सबसे ज़्यादा कमेंट जो है हर्षद चोपड़ा के लिए हो रहे हैं। तो अगर Harshad Chopda super natural show में नज़र आएंगे, ये जिन है, जिन शैतानियों के हैं, तो इस तरह के शो में अगर नज़र आएंगे यकीनत है यार पोजीशन में चार चांद लगा देंगे। तो आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।